टूटते झड़ते बाल आपको बना देंगे गंजा, इसलिए आज आप करें ये नुस्खा। जी हाँ फ्रेंड, आज मैं आपको नुस्खा बताने वाली हूँ। इसे करने से आपके बाल बहुत ही फास्ट लंबे घने काले होने स्टार्ट हो जाएंगे। आज मैं आपको रेमेडी बताने वाली हूँ। इसे लगाने से आपके बाल ना तो कभी टूटेंगे ना ही कभी झड़ेंगे, बल्कि दस गुना तेज़ी से आपके बाल लंबे होने स्टार्ट हो जाएंगे, बालों की ग्रोथ होंगी और जो बाल आपके रूखे सूखे बेजान हो गए हैं उनमें एक नई जान आ जाएंगी। आपको बताऊंगी एक बहुत ही पावरफुल hairgrowth टॉनिक बनाना। अगर इस टॉनिक को आप अपने बालों में यूज करेंगी तो चाहे कैसा भी आपका हेयर फॉल हो बिल्कुल बंद हो जाएगा, बालों में थिकनेस आएंगी, बाल चमकदार बनेंगे और बहुत ही फास्ट आपकी बालों की ग्रोथ होंगी। जी हाँ फ्रेंड, और इस टॉनिक को किसी भी एज के लोग लगा सकते हैं, बच्चे भी इसे लगा सकते हैं, क्योंकि इसमें केवल हमने दो चीज़ों का यूज किया है। दो चीज़ों से बनकर ही ये टॉनिक बहुत ही पावरफुल बनेगी और आपके हेयर फॉल को बिल्कुल ज़ीरो कर देगी। और इसमें हमने कोई भी ऐसी चीज़ें यूज नहीं की हैं जो कि आपको नहीं मिलेंगे, इसलिए ये बच्चे भी यूज कर सकते हैं। अगर आपकी एज फोर्टीन से ज़्यादा है तो आप इस टॉनिक को बना के अपने बालों पे यूज करें और अपने बालों को भी लंबा घना मोटा बनाएं। तो आज हम बनाने वाले हैं एक बहुत ही पावरफुल hairgrowth टॉनिक, जिसमें हम यूज करने वाले हैं मेथी दाने और रोजमेरी। ये दोनों ही हमारे बालों के लिए बेहद ही बेनिफिशियल होती हैं। और इस टॉनिक को जब अपने बालों पे आप यूज करेंगी तो आपके बाल घने भी होंगे, लंबे भी होंगे और जो आपके बाल स्कैल्प से निकल रही हैं यानी जड़ों से निकल रही हैं वहाँ पे मजबूती आनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो सबसे पहले इस टॉनिक को बनाने के लिए हमें एक स्प्रे बोतल लेना है, क्योंकि टॉनिक बना के इसी स्प्रे बोतल में हम इसे ट्रांसफ़र करेंगे और इसी से अपने बालों में स्प्रे करेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पे कॉटन की हेल्प से भी लगा सकती हैं, लेकिन जो इसमें हमने दोनों चीज़ें यूज की हैं ये दो चीज़ें मस्ट है आपके पास, अलग से आपको कुछ भी नहीं लेना है। केवल आपको यहाँ पे मेथी दाने लेनी है, रोज़मेरी लेनी है। रोज़मेरी जो होती है इसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ावा देती है, हेयर फॉल को रोकती है। मेथी दाने हमारे बालों की जो ब्लड सर्कुलेशन है उसे इम्प्रूव करती है, जिससे कि हमारे बाल तेज़ी से आने स्टार्ट हो जाते हैं। यानी जहां आपको गंजेपन की समस्या हो रही है वहां पे बहुत ही फास्ट नए बाल आते हैं। तो आपको यहाँ पे दो चम्मच करीब मेथी दाने लेनी है और यहाँ पे दो चम्मच के करीब यहाँ पे आपको रोज़मेरी लेनी है। अगर जिनके पास रोज़मेरी नहीं है या नहीं ले सकते हैं तो आप यहाँ पे कड़ी पत्ता ले लें। तो बस आपको इसे एक गिलास के करीब पानी में इसे आपको उबाल लेना है। अगर कड़ी पत्ता आप ले रही हैं तो यहाँ पे कड़ी पत्ता की क्वांटिटी दस से बीस पत्ते करें, लेकिन आप कोशिश करें यहाँ पे रोज़मेरी लें, क्योंकि रोज़मेरी के जो बेनिफिट है आपके बालों को लंबे करने के लिए और हेयर फॉल रोकने के लिए बेहद ही कारगर होती हैं। तो आपको यहाँ पे हाफ होने तक इस पानी को उबालना है और जब ये ठंडा हो जाए तो इसे आपको छान लेना है एक कटोरी में और इसी पानी को आपको एक स्प्रे बोतल में ट्रांसफ़र कर ले। आसानी से आपको बालों पे स्प्रे हो जाती है, इसलिए स्प्रे बोतल आप एक ले लें, क्योंकि इससे बालों की जड़ों में ही सीधे जाती है, जिससे कि आपको मसाज करने में और लगाने में आसानी होती है। तो बस आपको इसे ठंडा करने के बाद अपने बालों पे इसे अप्लाई करना है। अगर चाहें आप इसमें तो वन स्पून कोकोनट ऑयल भी लगा सकती, मिला के इसे लगा ले, या चाहे तो मस्टर्ड ऑयल मिला के इसे लगाए। लेकिन मैंने दो चीज़ों से इसे बताया है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास इतनी सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं होती है, इसलिए बहुत ही ईजी तरीका मैंने बताया है आपको, जिससे कि आप इसे बना के अपने बालों की ग्रोथ को बढ़ा पाए और हेयर फॉल को रोक पाए। इसमें आप विटामिन की कैप्सूल, कोकोनट ऑयल या आप चाहें तो इसमें एलोवेरा जेल भी मिला के अच्छे से आप सेक करके इसे ट्रांसफ़र कर ले और अच्छे से अपने बालों पे इसे स्प्रे कर ले और मसाज कर ले अपने बालों को। जैसा कि अभी ना ही गर्मी है और ना ही ठंडी है, इसलिए आप इसे बना के वन वीक के लिए रख सकती हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इसे लगाने के से पहले अपने बालों को अच्छे से कोम करनी है, जिससे कि आपकी स्कैल्प में ब्लड की जो सर्कुलेशन है इम्प्रूव हो। और फिर इसे अपने बालों पे आपको स्प्रे करना है। इसे स्प्रे करने के बाद आपको ऐसे ही नॉर्मली सूखने देना है। फिर अपने बालों को अच्छे से आपको कोम करके चोटी बना लेनी है। आपको कम से कम इसे वन वीक के लिए आपको डेली यूज करना है। आप एक दिन में तीन से चार बार भी इसे अपने बालों पे लगा सकती हैं। अगर आप बाहर नहीं जाती हैं, आपके पास टाइम है, तो आप एक दिन में तीन टाइम इसे लगा सकते हैं, यानी मॉर्निंग में, दोपहर में और नाइट में सोने से पहले इसे लगा लें और दस मिनट के लिए अपने बालों को खुला रहने दें। और जब ये ड्राई हो जाए फिर अपने बालों को अच्छे से आप चोटी बना लें, बन बाँध लें, जैसे आपको रखना है अपने बालों को बाँध लें और फिर इसे अपने बालों में ऐसे ही वन वीक के लिए कंटिन्यू लगाना है। लेकिन जो बाहर जाती हैं तो आप कोशिश करें कि कम से कम दो या तीन बार इसे अपने बालों पे अप्लाई ज़रूर करें, जिससे कि आपके हेयर फॉल रुके, बालों की ग्रोथ अच्छी हो। इस तरीके से लगाने से क्या होता है कि आपके बाल लंबे भी होंगे, मजबूत भी होंगे और जो भी आपके बालों में कमी है जिससे कि आपके बाल टूट रहे हैं, ये सारी समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी। और अगर आप डेली लगाती हैं तो इससे आपको और भी ज़्यादा बेहतरीन फ़ायदे मिलते हैं, बालों की ग्रोथ अच्छी होती है। लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे अपने हिसाब से जब चाहें अपने बालों पे लगा लें। रात में सोने से पहले, मॉर्निंग में जब भी आप फ्री हो, आपके पास टाइम हो, बस इसे अपने बालों पे स्प्रे करना है। कसम से गारंटी के साथ मैं आपको बोल रही हूँ, आपको वन वीक में ही बहुत ही बेहतरीन फ़ायदे देखने को मिलेंगे अपने बालों में, आपके बाल बहुत ही अच्छे हो जाएंगे। तो बस आज ही इस रेमेडी को बना के अपने बालों पे यूज करें बालों की ग्रोथ के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.